Audio Jungle.
हेलो दोस्तों, मैं धनंजय प्रताप सिंह। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेके आया हूँ। बहुत बड़ी खबर है जो आप जान के उछल पड़ेंगे, कूद पड़ेंगे, क्योंकि छप्पन हजार आठ सौ आठ पदों के लिए जो सिपाही कांस्टेबल के लिए बात चल रही थी, मैंने सुबह बताया था। तो आज दोपहर को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, गृह मंत्री अरविंद कुमार और डीजीपी ओपी सिंह ने एक एक डेट निर्धारित कर दी है कि कब एग्जाम होगा, कब से आवेदन चालू होंगे और उसका कब रिजल्ट घोषित किया जाएगा। एक एक चीजें बता दी गई हैं और किसके लिए कितने पद हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक मुझे Unacademy पर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं कई सारे टॉपिक लेके आता हूँ रेलवे ग्रुप डी से जुड़े हुए, और अब आपके यूपी पुलिस के अब जैसे ये वैकेंसी होने वाली है इससे जुड़े हुए कई सारे मैं टॉपिक लेके आऊँगा, तो यहाँ पे आपकी अच्छी से तैयारी हो सकेगी। तो इसलिए जल्दी से जाइए और मुझे धनंजय प्रताप सिंह के नाम से भी सर्च कर सकते हैं, या लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाइए और मुझसे आप सीधे जुड़ जाइए। चलो फिर दोस्तों बताते क्या क्या कैसे है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि छप्पन हजार आठ सौ आठ पदों के लिए आज दोपहर को मीटिंग होनी थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी। तो गृह सचिव अरविंद कुमार और डीजीपी ओपी सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बताया है कि एक नवंबर से इसकी आवेदन प्रक्रिया चालू हो जाएगी या इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा एक नवंबर से, और जो इसका रिजल्ट होगा वो जून को घोषित कर दिया जाएगा, जून को घोषित हो जाएगा। अब टोटल पद है छप्पन हजार आठ सौ आठ, इसमें देखिए इक्यावन हजार दो सौ सोलह कांस्टेबल यानी सिपाही के लिए और छत्तीस सौ अड़सठ जेल वार्डर के लिए, छत्तीस सौ अड़सठ जेल वार्डर के लिए और उन्नीस सौ चौबीस फायर ब्रिगेड के लिए है। तो ये काफी सारे पदों के लिए एग्जाम होगा। अब देखिए एग्जाम की तिथि मैं बात बता देता हूं, एग्जाम की तिथि चार जनवरी और पांच जनवरी को है। मतलब जो आपका एग्जाम होगा इसका चार जनवरी और पांच जनवरी को इसका एग्जाम होगा। तो इससे अच्छी खबर कोई नहीं हो सकती। आज बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस क्लियर कर दिया गया है, छप्पन हजार आठ सौ आठ पदों के लिए चार जनवरी से आपका एग्जाम होने लगेगा, चार जनवरी, और एग्जाम पांच जनवरी को दो शिफ्ट में एग्जाम होगा, यानी दो दिनों, दो दिन में। तो ये खबर थी जो मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूं, बिल्कुल कंफर्म है, इसको शेयर कर दीजिए सभी लोगों तक, जितने भी ग्रुप है यूपी पुलिस के सब जगह शेयर कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं लेता रहूंगा आपके लिए अपडेट, जो नई नई खबर होंगी, जो तुरंत अपडेट होगी, मैं आपको सब कुछ पहले से पहले लेके आऊंगा, सबसे आगे आपको सब कुछ पता लग जाएगा। तो इसलिए जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को शेयर करिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको काफी खुशी हुई होगी। आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए आपको खुशी हुई कि नहीं हुई। जय हिंद, जय भारत।